जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका self study classes with Sumit Jain YouTube channel में। सो साथियों, स्टार्ट हो चुका है आज का इस सेशन। सभी साथी आ जाएं एक बार जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें, ठीक है। जिन भी साथियों ने Self Study Classes का ऐप डाउनलोड नहीं किया है वो सभी साथी Self Study Classes का ऐप डाउनलोड कर लें। और दोस्तों, आपके लिए हिंदी साहित्य का पीडीएफ कोर्स लॉन्च किया गया। हिंदी साहित्य का पूरा पीडीएफ आदिकाल से लेकर के दोस्तों आपका गद्य साहित्य, पद्य साहित्य, एकांकी, ठीक है, आधुनिक काल और पूरा निबंध नाटक की पूरी की पूरी पीडीएफ आपके लिए मात्र इकतीस सौ रुपये में ये संपूर्ण हिंदी साहित्य का संपूर्ण पीडीएफ कोर्स लॉन्च किया गया है। तो जिन भी साथियों को इस कोर्स में एडमिशन लेना है, जिन भी साथियों को पीडीएफ का प्रिंट आउट निकलवाना है और पीडीएफ नोट्स चाहिए, तो आप हिंदी साहित्य का Self Study Classes app डाउनलोड कर लें। Self Study Classes में इस कोर्स में आप एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करेंगे दोस्तों आज का ये सेशन। यहाँ पर अपन ने पढ़ा था कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कबीर की भाषा को साधुक्कड़ी कहा। कभी-कभी आता है कि कबीर की भाषा को साधुक्कड़ी किसने कहा, कबीर की भाषा को साधुक्कड़ी किसने कहा, तो आपका उत्तर होता है रामचंद्र शुक्ल। ये क्वेश्चन कई बार आया है, ठीक है। फिर उसके बाद पूछा जाता है कि कबीर की भाषा को, कबीर की भाषा को पंचमेल खिचड़ी किसने कहा, कबीर की भाषा को पंचमेल खिचड़ी किसने कहा, तो आपका उत्तर होता है श्याम सुंदर दास। क्या होता है? श्याम सुंदर दास। क्योंकि पंचमेल खिचड़ी कैसी बनती है? सुंदर बनती है। पंचमेल खिचड़ी कैसी बनती है? सुंदर, ठीक है। और कबीर की भाषा को साधुक्कड़ी किसने कहा, तो उत्तर होता है रामचंद्र शुक्ल, ठीक है। उसके बाद यहां पर आते हैं, इस क्वेश्चन को पढ़ते हैं, इस क्वेश्चन को यहां पर देखते हैं कि डॉक्टर श्याम सुंदर दास ने रहस्यवादी कवियों में कबीर का स्थान सर्वोच्च माना है। रहस्यवादी कवियों में, रहस्यवादी कवियों में कभी आपसे पूछा जाएगा कि रहस्यवादी कवियों में कबीर का स्थान सर्वोच्च किसने माना, तो आप क्या लगाओगे? श्याम सुंदर दास ने। दोस्तों एक क्वेश्चन और आता है कि छायावाद में रहस्यवादी भावना से प्रभावित कौन सा ऐसा रचनाकार था जो रहस्यवादी भावना से या रहस्यवाद से प्रभावित था, बताइए जल्दी से। पंडित हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कबीर को वाणी का डिक्टेटर कहा। ये क्वेश्चन आता है कई बार कि कबीर को वाणी का डिक्टेटर किसने कहा, कबीर को वाणी का डिक्टेटर किसने कहा, तो कबीर को वाणी का डिक्टेटर कहा है दोस्तों हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। किसने कहा है? हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कबीर को वाणी का डिक्टेटर कहा, ठीक है। हिंदी में सबसे पहले कबीर ने तर्कों और प्रमाणों का सहारा लेते हुए अटूट आत्मविश्वास के साथ जन्मजात उच्चता का विरोध किया। काय का? जन्मजात उच्चता का विरोध किया, ठीक है। आईने अकबरी अबुल फजल अल्लामी में।